Welcome all of you on my YouTube channel Economics with Excellence. आज की इस वीडियो में फर्स्ट पेपर का थर्ड पार्ट हम लोग स्टडी करेंगे, जिसमें मैं आपको टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ा रही थी और आज की इस वीडियो में हम इसके मॉडल्स को स्टडी करेंगे। टीचिंग एप्टीट्यूड के जो सबसे बेसिक मॉडल्स है वो तीन मॉडल्स हैं। फर्स्ट मॉडल है pedagogy Model, सेकंड मॉडल है andragogy model and third model है huetagogy Model. सबसे पहले आप इसके स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश करें ताकि बाद में आपको जो कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ जाए। जो pedagogy है वो सबसे पहले आप चित्र में इसमें देख पा रहे हैं कि एक टीचर जो है वो आपको पढ़ा रहा है और ये एक टीचर ओरिएंटेड है, मतलब जो भी, जो कुछ भी टीचर बोलेगा वही आप करोगे। यानी कि जो फर्स्ट से लेके फिफ्थ तक के बच्चे होते हैं उनको जो भी टीचर सिखाता है वही वो लोग करते हैं, उससे एक्स्ट्रा वो कुछ भी नहीं करते हैं। तो इसको क्या बोलते हैं, pedagogy Model. सेकंड इसकी स्टेज आती है andragogy Model. इसमें जो है अडल्ट जो बच्चे होते हैं उनकी लर्निंग होती है, मतलब जो सिक्स्थ क्लास से लेके नाइन्थ टेंथ या प्लस वन या प्लस टू तक के बच्चे होते हैं, जो टीचर उनको बताता है और आगे से स्टूडेंट जो है वो क्वेश्चनिंग करने लग पड़ते हैं। और इस स्टेज में स्टूडेंट और टीचर की जो एक इंटरेक्शन होती है वो स्टार्ट हो जाती है, मतलब बच्चा जो है वो क्वेश्चन करने लग जाता है कि ये चीज़ हुई तो कैसे हुई। तो इसको क्या बोलते हैं कि टीचर और स्टूडेंट के बीच में इंटरेक्शन वाला जो जोन है उसको हम andragogy Model कहते हैं। जो थर्ड इसकी स्टेज है वो है huetagogy Model. Heutagogy Model क्या होता है, इसमें सेल्फ लर्निंग होती है, मतलब जो बच्चा होता है या जो एक इंसान होता है वो अपने आप से ही सीखता है। मतलब जैसे पीएचडी का लेवल हो गया, उसमें बच्चा जो है वो सेल्फ डिटर्म, डिटरमाइंड हो जाता है कि अपने आप से ही चीज़ों को सीखने लगता है और अप्लाई प्रॉब्लम को ढूंढता है और उसको सॉल्व करने के लिए अलग-अलग सोल्यूशन वो क्रिएट कर लेता है। इस ट्रायंगल से आपको इन स्टेजेस को समझना बहुत ही इजी हो जाएगा। जो इसका बहुत ही फर्स्ट लेवल है pedagogy का, इसमें क्या होती है, एंगेजमेंट होती है, मतलब बच्चों की जो है वो किसी कोर्स को या किसी चीज़ को सीखने के लिए एक एंगेजमेंट हो जाती है और टीचर ही उसको सिखाता है। सेकंड क्या होता है andragogy Model में कि कल्टीवेशन। कल्टीवेशन मतलब कि जो टीचर सिखाता है बच्चों को वो बच्चे उसका जो है वो सीखने लग जाते हैं और उससे टीचर से ही उल्टा क्वेश्चन पूछने लग जाते हैं। मतलब कल्टीवेशन का मतलब है कि जो बीज टीचर ने बच्चों के हेड में बोया है वो अब वो अब प्लांट का रूप लेना शुरू हो जाता है, क्योंकि जो बच्चा जो सीखता है टीचर से उसका अब वो रिएक्शन देने लग जाता है टीचर को। थर्ड इसमें है huetagogy Model. इसमें होती है सेल्फ रियलाइजेशन, मतलब जो स्टूडेंट है वो अपने आप ही सीखने लग जाता है, जैसे पीएचडी लेवल। अब ये चीज़ आप याद रखें, जो फर्स्ट लेवल होता है ये जो छोटे बच्चे होते हैं फर्स्ट से फिफ्थ pedagogy में, इसमें वो बच्चे आते हैं। सेकंड लेवल में क्या होता है कि जो एडल्ट बच्चे होते हैं जैसे six seventh eighth ninth tenth eleven twelfth, ये जो बच्चे होते हैं ये सेकंड लेवल में आते हैं andragogy में।
एंड थर्ड लेवल जो होता है, जैसे जो ग्रेजुएशन के बच्चे होते हैं या पीएचडी लेवल के बच्चे होते हैं, हालांकि ग्रेजुएशन का जो लेवल है वो भी andragogy में आता है क्योंकि इसमें भी एक करिकुलम होता है बच्चों का। बट जो हायर लेवल होता है, जैसे अगर कई बार बच्चे जो है ग्रेजुएशन में रिसर्च करने लग जाते हैं या फिर जो पीएचडी के बच्चे होते हैं और वो प्रॉब्लम को देख करके उसको उसका सोल्यूशन ढूंढने लग जाते हैं, तो वो भी huetagogy Model में आ जाते हैं। तो अब हम इन मॉडल्स को बिल्कुल ब्रीफली समझने की कोशिश करेंगे, मतलब कि फुल इस इस पे हम अपनी अंडरस्टैंडिंग लेंगे। तो फर्स्ट इसमें है कि pedagogy is a conventional approach. अब इस पैराग्राफ की या इन ये जो मॉडल है इनकी टर्मोलॉजी थोड़ी सी टफ होती है क्योंकि एनटीए नेट का ये लेवल है और इसकी इसका जो मेन बेसिक है वो आप समझ चुके होंगे। तो जब एनटीए इसमें क्वेश्चन करता है तो वो घुमा के क्वेश्चन करता है, इस इसीलिए इसकी जो लैंग्वेज है वो इसमें टफ है। और बेसिकली आ, आप इसकी बुक देखें तो के बी एस मदान में फॉलो कर रही हूँ, इसके अलावा आपको कहीं से भी और पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप मेरी वीडियोस देख लेते हैं तो इसके अलावा आपको कहीं से भी और पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो मैं बुक फॉलो कर रही हूँ वो के बी एस मदान की बुक है जो एन टी ए नेट के फर्स्ट पेपर के लिए बेस्ट है। So the pedagogy is a conventional approach. Pedagogy जो है वो एक कन्वेंशनल अप्रोच है, मतलब एक पारंपरिक अप्रोच है, मतलब पुरानी पद्धति है जिसको फॉलो करके बच्चों को सिखाया जाता है। In this method, the instructor more or less control the material to be learned and the place of learning while presenting the course content to the students. इस मेथड में क्या होता है कि जो इंस्ट्रक्टर होता है, मतलब जो सिखाने वाला होता है बच्चों को, वो जो है पढ़ा, जो मटेरियल पढ़ाया जाना है या जो सिखाया जाना है उस पर उसका फुल कंट्रोल होता है, मतलब जिस तरह से टीचर बोलेगा उस तरह से ही बच्चे करेंगे। The purpose of this method of learning is to acquire and memorize new knowledge and learn new skills. अब इसको, इस मॉडल का जो पर्पस है वो ये है कि बच्चों को जो है वो न्यू नॉलेज देना और उन, उनकी जो मेमोरी है और उनको जो न्यू नॉलेज है वो सिखाना, उनकी मेमोरी को जो है वो एनहांस करना कि मेमोरी में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें जो है वो डाल सके और बच्चों को न्यू नॉलेज देना और उनमें अलग अलग तरह की स्किल बिल्ड करना, मतलब जो जो टीचर बोलेगा बच्चे उस उस तरह से सीखते जाएंगे। अगर टीचर कुछ बच्चों को एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज सिखाता है या कुछ खेल कूद में उनको इंडल्ज करवाता है तो बच्चे उससे क्या है वो नई नई चीज़ें सीखते हैं। Instructor center teaching can also be describe as pedagogical approach. जो इंस्ट्रक्टर सेंटर है, मतलब टीचर सेंटर भी आप इसको बोल सकते हैं, मतलब टीचर सेंटर क्या है कि मेन रोल जो है वो टीचर का ही इसमें रहता है, इसको ही हम pedagogy Model बोलते हैं। Pedagogy is the art and science of teaching. Pedagogy model जो है वो टीचिंग का आर्ट भी है एंड साइंस भी है।
जो आर्ट होती है किसी भी सब्जेक्ट को, मतलब जब हम आर्ट या साइंस में के रूप में देखते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि जो आर्ट है उसमें नई नई चीज़ों को सीखने की जो कला है उसको हम आर्ट बोलते हैं कि किस तरह से बच्चों को टीचर सिखा रहा है कि वो बच्चे के माइंड पे एक पॉजिटिव प्रभाव डाले। और साइंस क्या है कि किन मेथड्स को फॉलो करके बच्चा जो है वो सीख रहा है, मतलब टीचर उसको किस मेथड का यूज़ करके बच्चों को सिखा रहा है। Pedagogy model is determined how the teaching occurs, the approaches to teaching and learning, the way the content is delivered and what the student learn as the result of this process. So pedagogy model में एक टीचर सेंटर प्रोसेस है, तो इसमें हम ये देखते हैं कि टीचर जो है वो बच्चों को सिखाने की कौन सी अप्रोच फॉलो कर रहा है जिससे बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षा मिले, और उसका जो कंटेंट है वो डिलीवर करने का क्या तरीका है। मतलब अगर कोई टीचर खेल कूद के माध्यम से बच्चों को सिखाने की कोशिश करता है तो बच्चा ज़्यादा सीखता है, और मतलब लेक्चर ही देता जाता है तो वो बच्चा तो क्या ही सीखेगा, छोटे बचपन में वो कुछ नहीं सीख पाएगा। तो कंटेंट किस तरह का एक टीचर जो है वो डिलीवर कर रहा है ये भी डिपेंड करता है कि स्टूडेंट जो है इस प्रोसेस का रिजल्ट स्टूडेंट पर क्या पड़ेगा। In pedagogy approach the learner is dependent upon the instructor for all learning and the teacher assume full responsibility for what is taught and how it is learned. अब यहाँ पर टीचर को जो है वो एक इंस्ट्रक्टर के रूप में दिखाया गया है। अब एक नॉर्मली अगर हम ले कि जो इंस्ट्रक्टर होता है, जैसे जिम इंस्ट्रक्टर होता है, तो वो जो है जो जो चीज़ें बोलता है वो लोगों को फॉलो करनी पड़ती है। जैसे एक जिम का इंस्ट्रक्टर है तो वो बोलता है कि ये डाइट खानी है, ये डाइट खानी है, तो लोग उसको फॉलो करने लग जाते हैं। तो इसीलिए इस अप्रोच में टीचर को जो है वो एक इंस्ट्रक्टर के रूप में कहा गया है। तो जो लर्नर्स हैं, जो बच्चे हैं, वो पूरी तरह से ही टीचर या फिर इंस्ट्रक्टर पर डिपेंड रहते हैं और टीचर की जो फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है बच्चे को सिखाने की। The teacher और instructor evaluates the learning process of the student. अब टीचर या फिर जो इंस्ट्रक्टर है वही इवेलुएट करता है कि जो लर्निंग प्रोसेस है बच्चे की वो किस तरह से करवाई जाए ताकि बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो सीखे। टीचिंग का नेक्स्ट मॉडल है andragogy model. In this model the learning is mostly self directed and is responsible for his and her own learning. इस मॉडल में क्या होता है कि जो लर्निंग होती है वो सेल्फ डायरेक्टेड होती है, मतलब बच्चा जो है वो अपने आप से ही सीखने की कोशिश करता है जब टीचर उसको पढ़ाता है, और बच्चा जो है उसको किस रूप में सीखता है या किस तरीके से सीखता है उसको हम सेल्फ डायरेक्टेड कहते हैं। एंड उसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो सेल्फ लर्निंग की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो बच्चे की खुद की होती है। The student learn best not only by receiving knowledge but also by interpreting.
जो स्टूडेंट होता है वो नई नॉलेज को जो है वो सीखता ही नहीं है, बल्कि उसको इंटरप्रेट भी करता है। इंटरप्रेट का मतलब है कि उसका जो उसमें जो छिपा मीनिंग है उसको भी ढूँढने की कोशिश करता है और उसमें डीपली वो लर्न करने की कोशिश करता है। और ये किस तरह से होता है? लर्निंग थ्रू डिस्कवरी। जो टीचर उसको पढ़ाता है उसको उसमें नई नई चीज़ों को ऐड करके उसको डिस्कवर करके जब वो इंटरप्रेट करता है, इंटरप्रेट करने की कोशिश करता है, उसको हम andragogy Model में शामिल करते हैं। In this method, the instructor facilitate the learning, learning to participants and help them by offering opportunities to learn themselves and acquire new knowledge and develop new skills. इसमें क्या होता है कि जो इंस्ट्रक्टर, इंस्ट्रक्टर होता है या जो टीचर होता है वो बच्चों को पार्टिसिपेट करने की फैसिलिटी देता है। मतलब जैसे, अ, स्ट-, टीचर जो है वो क्लासरूम में पढ़ा रहा है तो वो बीच में बच्चे को क्वेश्चन कर लेगा कि मैंने अभी आपको क्या पढ़ाया। तो ये क्या है, बच्चे की इसमें एक तरह से पार्टिसिपेशन हो जाती है और उसको नई अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करके देता है। जो टीचर है बच्चे को सीखने की नई नई अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करके देता है और उसमें बच्चों को जो है वो पार्टिसिपेट करवाता है ताकि बच्चा जो है वो खुद से सीख सके और नई नॉलेज उस बच्चे को मिल सके और उसके साथ ही उसकी जो स्किल्स हैं वो भी डेवलप हो सके। This type of teaching is also referred to as andragogy approach. इस तरह की जो टीचिंग होती है उसको andragogy अप्रोच हम कहते हैं। andragogy अप्रोच की एक, अ, ये जो मेन कैरेक्टरिस्टिक है वो है सेल्फ इवैल्यूएशन। सेल्फ इवैल्यूएशन जो है वो andragogy की जो है वो एक टेक्निक है और इसको आपको याद रखना बहुत ही ज़रूरी, क्योंकि nta net में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि सेल्फ इवैल्यूएशन जो है वो किसकी कैरेक्टरिस्टिक है, किस, अ, जो टीचिंग का कौन सा मॉडल है उसकी कैरेक्टरिस्टिक है। तो आपको ये याद रखना है कि ये सेल्फ इवैल्यूएशन जो है वो andragogy की जो है एक कैरेक्टरिस्टिक है। Andragogy approach is also identified with adult learning. अब ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि एडल्ट लर्निंग जो है वो किसकी अप्रोच है, तो आप इसमें andragogy की अप्रोच लिख सकते हैं या फिर इसको अपने माइंड में लर्न करके रख सकते हैं। टीचिंग का नेक्स्ट मॉडल है huetagogy Model. Heutagogy Model जो है वो इसको सेल्फ डिटरमाइंड लर्निंग भी कहते हैं। अब जो andragogy Model है उसको सेल्फ डायरेक्टिंग कहते हैं और इसको सेल्फ डिटरमाइनिंग कहते हैं। इसका मतलब ये है कि जो बच्चा जो है वो अपनी लर्निंग खुद ही करता है, उसको किसी भी तरह के कोई टीचर या इंस्ट्रक्टर की ज़रूरत नहीं होती है। और ये जो है एक स्टूडेंट सेंटर जो एक मॉडल है और इसमें स्टूडेंट खुद ही काम करता है, खुद ही चीज़ों को सीखता है। It emphasizes the development of autonomy, capacity and capability. The goal of heutagogy to, to teach lifelong learning.
तो huetagogy Model जो है वो ये बताता है हमें कि जो ऑटोनॉमी मतलब अपने आप से की गई जो डेवलपमेंट है वो किस तरह से हो, अपनी ही कैपेसिटी किस तरह से इंक्रीज़ करे और अपनी कैपेबिलिटी जो है वो स्टूडेंट किस तरह से इंक्रीज़ करता है, ये इस मॉडल में आता है। और जो huetagogy Model है वो एक लाइफ लॉन्ग लर्निंग को बताता है। By nature heutagogy learning is not necessary linear और planned, it's more informal. अब huetagogy Model में क्या होता है कि जो लर्निंग होती है वो लीनियर होती है या प्लान होती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो बच्चा है अपनी मर्जी से चीज़ों को प्लान कर सकता है या अपनी मर्जी, जिस मर्जी वे से वो सीखना चाहे उस मर्जी वे से वो सीख सकता है। और ये एक इनफॉर्मल मेथड है। फॉर्मल में क्या होता था, जैसे मैंने आपको पीछे पढ़ाया हुआ है कि फॉर्मल में क्या होता है कि डायरेक्ट टीचर जो है वो उसको सिलेबस प्रोवाइड करता है, बच्चों को सीखने के लिए सिलेबस दिया गया होता है। बट huetagogy Model जो है वो एक इनफॉर्मल मेथड है, मतलब इसमें जो एक स्टूडेंट है वो किसी भी फॉर्म में सीख सकता है। इनफॉर्मल मतलब जो सोसाइटी में बातचीत करके या फिर न्यूज़पेपर्स पढ़ के, किसी भी रूप में जो भी इनफॉर्मल तरीके, जो भी सिलेबस जो है अगर वो डिफाइंड नहीं किया गया किसी इंस्टीट्यूट के द्वारा तो वो एक इनफॉर्मल मेथड है। It parallels how people best learning outside and school setting. ये मॉडल हमें सिखाता है कि जो लोग हैं वो आउटसाइड मतलब सोसाइटी से किस तरह की बेस्ट लर्निंग जो है वो कर सकते हैं। The teacher serves most likely a coach. Teacher जो है एक कोच की तरह काम करता है, मतलब टीचर जैसे पीएचडी लेवल में स्टूडेंट्स को गाइड दिए जाते हैं तो वो सिर्फ एक कोच का काम करते हैं, उनको बताते हैं कि आपको ये ये चीज़ें करनी है और बच्चा उसको जो वो खुद ब खुद करके ले आता है। They are valuable resources student who can talk to if necessary, but they are not the primary education, uh, knowledge source. अब huetagogy Model में क्या होता है कि बच्चा जो है एक हायर लेवल में आ चुका होता है, मतलब जो एक स्टूडेंट है वो पीएचडी लेवल तक आ गया होता है, तो उसका जो नॉलेज के सोर्सेस हैं वो बहुत सारे हो सकते हैं। ये रिसोर्सेज जो होते हैं वो स्टूडेंट को डिफाइन करना है कि वो वैल्यूएबल हैं या नहीं, या उसके लिए ज़रूरी है या नहीं, ये बिल्कुल ही स्टूडेंट पर निर्भर करता है। तो huetagogy Model एक स्टूडेंट सेंटर मॉडल है।